हेलो एवरीवन, सो आज हम अब इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चन मैंने आपको सुबह टेलीग्राम ग्रुप पर पोस्ट किया था। अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप उसको वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो आप क्वेश्चन को देखते हैं, देखते हैं इसको करने की अप्रोच क्या होगी और क्या-क्या आपके पास इंफॉर्मेशन दी हुई है। देखिए, सो दिया क्या हुआ, सुना कि five articles A B C D E are bought at some cost price, marked up by some amount and then sold after giving two successive discounts. उसने क्या बोला कि पाँच आर्टिकल्स हैं जो कि कुछ अमाउंट पर खरीदे जाते हैं, कुछ कॉस्ट प्राइस पर, उनको मार्कअप करा जाता है, फिर उसके बाद दो डिस्काउंट देकर उनको बेचा जाता है। यहाँ पर टेबल में क्या दिया हुआ है कि परसेंटेज मार्कअप और the markup on cost price whichever is applicable. मतलब क्या हुआ कि कॉस्ट प्राइस से कितना उसको बढ़ाया जाता है, ठीक है, ये उसने परसेंटेज में या फिर रुपीस में वैल्यू दी हुई है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर सेकंड डिस्काउंट, मतलब क्या आपके पास मार्क प्राइस बना, फिर उसके बाद फर्स्ट डिस्काउंट हुआ, देन सेकंड डिस्काउंट। ठीक है, तो इसकी परसेंटेज वैल्यू दी हुई है और उसने टोटल डिस्काउंट जो आपके पास है, राइट, उसकी वैल्यू यहाँ पर दी हुई है रुपीस में। फाइन, और उसके बाद यहाँ पर आपका रेशियो दिया हुआ है कॉस्ट प्राइस का और जो सेलिंग प्राइस बनेगी आफ्टर द फर्स्ट डिस्काउंट। ठीक है, ये आपके पास क्या इंफॉर्मेशन दी हुई है। अब इस पर बेस्ड क्वेश्चन है तो क्वेश्चन को हम समझते हैं। देखिए उसने क्या बोला है कि if the first discount on article A is X percent and that on article D is Y percent. उसने बोला है क्या कि आपके पास जो फर्स्ट डिस्काउंट है आर्टिकल ए पे वो कितना एक्स परसेंट है और डी पर कितना है वाई परसेंट है। तो अगर मैं ए की बात करता हूँ कॉस्ट प्राइस, ठीक है, यहाँ से अगर हम देखेंगे, मैं ए की बात कर रहा हूँ ना, कॉस्ट प्राइस अगर रेशियो के हिसाब से देखेंगे तो फिफ्टी के मान लीजिए इसे, ठीक है। उसके बाद और क्या गिवन है यहाँ पर, कितना मार्कअप करा जाता है इसे, मतलब मार्क प्राइस की अगर मैं बात करूँ तो कितनी हो जाएगी, फिफ्टी के प्लस वन टू एट जीरो हो जाएगी। ठीक है, फिर उसके बाद पहला डिस्काउंट बना तो सेलिंग प्राइस फर्स्ट बनी है ना, तो फर्स्ट सेलिंग प्राइस आपके पास कितनी हो जाएगी, सिक्सटी थ्री के हो जाएगी, राइट। उसके बाद सेकंड डिस्काउंट मिला तो सेलिंग प्राइस सेकंड बनी, फाइन। अब ये हम कैसे निकाल सकते हैं, देखो टोटल डिस्काउंट आपके पास यहाँ पर दिया हुआ है, मतलब क्या, इसको अगर हम देखेंगे तो आपके पास टोटल डिस्काउंट मतलब मैं फिफ्टी के प्लस वन टू एट जीरो में से अगर सब्ट्रैक्ट कर दूं कितना, one four eight one four five six, ठीक है, तो हमारे पास ये वैल्यू आ जाएगी, मतलब कितना हो जाएगा वन टू एट जीरो, तो ये आपके पास हो गया सिक्स, फिफ्टीन में से गया सेवन एंड देन वन, ठीक है, मतलब मैं लिख सकता हूँ ना कि फिफ्टी के माइनस वन सेवेंटी सिक्स, ठीक है। और यहाँ पर आपके पास सेकंड डिस्काउंट परसेंटेज में भी दिया हुआ है, मतलब मैं ये चीज़ बोल सकता हूँ ना कि 63 के जो आपके पास second selling price हो, फर्स्ट सेलिंग प्राइस होगी, उस पर मैं 25% का अगर डिस्काउंट देता हूँ तो आपके पास थ्री अपॉन फोर जो वैल्यू बनेगी वो कितनी होगी, फिफ्टी के माइनस वन सेवेंटी सिक्स। और I can say ये हो गया आपके पास कितना, nine one eight K is equals to two hundred K minus one seventy six into four, right. तो ये one seventy six into four is equals to eleven K, है ना। ये आपके पास कैंसिल आउट हो गया वन सिक्स टाइम्स, तो के की वैल्यू कितनी आ रही है आपकी, 64 आ रही है, ठीक है। तो अगर मैं बात करता हूँ आपसे कि फर्स्ट डिस्काउंट परसेंटेज, तो यहाँ से फर्स्ट डिस्काउंट परसेंटेज कैसे निकाल सकते हैं, उसके लिए आपको इस वैल्यू का और इस वैल्यू की ज़रूरत पड़ेगी ना। तो ये आपके पास कितना हो जाएगा, ये आपके पास हो जाएगा fifty into sixty four plus one two eight zero, और ये प्राइस आपके पास कितना हो जाएगा, sixty three into sixty four, ठीक है। तो अगर मैं देखूँ, देखो 64 यहाँ पर कैंसिल आउट हो गया, ये आपके पास टू जीरो टाइम्स गया और 64 यहाँ पर कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। ये आपके पास कितना बचा, 50 प्लस 20 मतलब 70, और ये आपके पास 63 बना। तो यहाँ से यहाँ अगर मैं देखूँगा कितना डिस्काउंट परसेंटेज हो रहा है, ये 10% का है ना, इजंट it. इसका मतलब x की वैल्यू आपके पास कितनी आई, वो 10 आई, ठीक है। I hope ये आपको समझ में आ गया होगा, राइट। एक्स की वैल्यू आपके पास 10 आ गई। इसी तरीके से मैं वाई की वैल्यू भी निकाल सकता हूँ। वाई के लिए उसने क्या बोला है, आ, तो एक काम करता हूँ, इसको मैं रब करता हूँ सो that properly आपको समझा पाऊँ, ठीक है। एक्स की वैल्यू 10 आ गई, I hope ये समझ में आ गया होगा। अब हम लोग आगे और सॉल्व करते हैं। देखिए अब अगर मैं बात करता हूँ डी की, ठीक है, तो डी का कॉस्ट प्राइस आपके पास यहाँ से अगर हम देखेंगे तो कितना है, फिफ्टीन के मान लीजिए इसको, ठीक है। उसके बाद आपके पास यहाँ पर कितना मार्कअप करा गया है इसे, thirty three point three three percent, right. तो मैं ये बोल सकता हूँ यहाँ से अगर इसे मार्कअप करा गया तो मार्क्ड प्राइस कितनी बन जाएगी आपके पास, ट्वेंटी के बन जाएगी, ठीक है। उसके बाद फर्स्ट सेलिंग प्राइस जो बनेगी यहाँ से वो आपके पास कितनी बन जाएगी, वो सेवनटीन के बन जाएगी, ठीक है। तो देखो फर्स्ट डिस्काउंट यहाँ से तो मैं निकाल सकता हूँ आराम से, कितना हो जाएगा ये आपके पास 3, ठीक है, three by twenty into hundred है ना, फाइव मतलब क्या फिफ्टीन। तो आपके पास x की वैल्यू कितनी आ रही थी, x की वैल्यू आपके पास 10 आ रही थी और y की वैल्यू यहाँ से कितनी आई है आपके पास 15 आई है, राइट। क्लियर हो गया। अब वो आगे बोलता क्या है हमसे कि जो सेकंड डिस्काउंट परसेंटेज है ऑन आर्टिकल ई वो 3.5, 3.6 टाइम्स है जो लॉस परसेंटेज था ऑन आर्टिकल डी, ठीक है। तो आर्टिकल डी पर अगर मैं लॉस परसेंटेज निकालना चाहूँ तो वो मैं कैसे निकाल सकता हूँ, उसके लिए मुझे सेलिंग प्राइस सेकंड की बात करनी पड़ेगी, है ना। तो वो आपके पास कितना हो जाएगा, देखिए यहाँ से अगर हम देखेंगे तो सेकंड डिस्काउंट आपके पास कितना है, फिफ्टी बाई थ्री परसेंट है ना, तो सेवनटीन के into fifty by three percent मैं इसको लिख सकता हूँ फाइव बाई सिक्स, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम देखेंगे, अब मैं सिर्फ कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस की थोड़ी सी बात करूँगा बिकॉज मेरे को बस निकालना है कि profit और लॉस, सॉरी लॉस इसमें कितना हुआ है। तो ये आपके पास fifteen is to seventeen into five upon six, ये आपके पास थ्री टाइम्स गया, तो ये हो गया आपके पास कितना एटीन इज टू सेवनटीन। तो इसे लॉस कितना हो रहा है, वन बाई एटीन हो रहा है इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि आपके पास जो डिस्काउंट, सेकंड डिस्काउंट परसेंटेज है ई पर, वो कितना हो जाएगा three point six times of hundred upon eighteen, ठीक है। तो ये आपके पास देखिए कैंसिल आउट हो गया टू, मतलब क्या ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। तो अगर मैं ई में बात करता हूँ, सेकंड डिस्काउंट जो आपके पास है वो ट्वेंटी परसेंट का है, ठीक है। और उसने क्या बोला है कि जो रेशियो है कॉस्ट प्राइस और selling price after the first discount on article E is इतना, ठीक है। मतलब क्या ये आपके पास उसने दिया हुआ है, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, देखो सिक्स एक्स मतलब sixty is to five Y मतलब seventy five, seventy five plus two seventy seven, ठीक है। तो ये आपके पास रेशियो कितना दिया हुआ है, sixty is to seventy seven दिया हुआ है, राइट। तो हमें पता क्या करना है, profit या फिर लॉस जो हुआ है आर्टिकल ई पर। तो अगर मैं आर्टिकल ई की बात करता हूँ, आर्टिकल ई आपके पास ये सिक्सटी एम मान लीजिए, सो दैट आप कंफ्यूज ना हो, वरना मैं के भी ले सकता था। उसके बाद फोर्टी परसेंट इसे मार्क अप करा जाता है, मतलब ये एट्टी फोर एम हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद फर्स्ट डिस्काउंट अभी हमें नहीं पता है, लेकिन हम ये लिख सकते हैं ना, सेवेंटी सेवन के हो जाएगा, ठीक है। फर्स्ट डिस्काउंट के बाद आपके पास जो सेलिंग प्राइस है, और फिर बीस परसेंट का सेकंड डिस्काउंट है, इसका मतलब आपके पास जो यहाँ पर प्राइस बनेगी वो कितनी, seventy seven K into four by five बनेगी, ठीक है। और उसने हमें एक्चुअल वैल्यू फाइंड आउट करनी है ना रुपीज़ में, सो यहाँ पर आप इस डिस्काउंट का यूज़ कर सकते हैं, इजंट इट। वो कैसे हो जाएगा आपके पास, आ, ये अच्छा ये एम है, ठीक है, ये भी एम है, राइट। तो आप इन दोनों का यूज़ कर लीजिए, ठीक है, बिकॉज इन दोनों के बीच का डिफरेंस, मतलब अगर हम बात करें तो eighty four M minus seventy seven M into four by five ये इक्वल्स टू दिया हुआ है वन टू थ्री टू के बराबर, ठीक है। तो देखो एक काम करो, फोर से ये आप कैंसिल आउट करो ट्वेंटी वन टाइम्स, ये आपके पास चला जाएगा कितना, फोर से जाएगा थ्री ज़ीरो एट टाइम्स। फिर उसके बाद आप इसको कैंसिल आउट कर सकते हैं सेवन से, अगर मैं कैंसिल आउट करने की कोशिश करता हूँ eleven times, three times, seven से गया ये Four times then again four times, ठीक है। तो यहाँ से आपके पास fifteen M minus eleven M is equals to forty four into five आ रहा है, राइट। तो four M is equals to forty four into five और I can say eleven times किया, मतलब एम की वैल्यू आपके पास कितनी आ रही है, फिफ्टी फाइव आ रही है। तो अगर मैं profit या फिर लॉस की बात करता हूँ, मतलब इन दोनों के बीच का डिफरेंस वही तो चाहिए ना आपको। तो एम की वैल्यू अगर फिफ्टी फाइव है तो ये इंटू फिफ्टी फाइव आप करा लीजिए, इलेवन इंटू फिफ्टी फाइव आप करा लीजिए, मतलब अगर हम देखेंगे तो सिक्सटी इंटू फिफ्टी फाइव और डिफरेंस ये आपको किसका, आ, ये हो जाएगा आपके पास सेवेंटी सेवन इंटू फोर्टी फोर, ठीक है। तो इलेवन आप बाहर ले लीजिए, अंदर कितना बचेगा आपके पास थ्री हंड्रेड और डिफरेंस आपके पास इलेवन बाहर हो गया तो सेवन इंटू फोर्टी फोर, ये आपके पास हो गया twenty eight, twenty eight and three zero eight, ठीक है, थ्री जीरो एट। सो यहाँ से अगर हम बात करेंगे एट इंटू इलेवन आ रहा है तो आपके पास डिफरेंस जो आ रहा है वो रुपीज़ एट्टी एट का आएगा। I hope आपको एक्सप्लेनेशन समझ में आया होगा। अच्छा एक बात है, अगर आपको इन केस लगता है कि क्वेश्चन में कुछ एरर है, ठीक है, कुछ मिस्टेक है, because क्या होता है कि इन क्वेश्चंस को, सब क्वेश्चंस को मैं खुद फ्रेम करता हूँ और खुद ही चेक करता हूँ, तो कभी कभार ऐसा हो जाता है कि क्वेश्चन को फ्रेम करते टाइम और चेक करते टाइम आप कोई मिस्टेक को you know overlook कर देते हैं, तो कोई दूसरा जब उस क्वेश्चन को करता है तो वो हो सकता है कि उस मिस्टेक को पहचान पाए। तो अगर इन केस कभी कुछ किसी किसी क्वेश्चन में अगर कुछ मिस्टेक मिल जाती है तो आप मुझे या तो टेलीग्राम ग्रुप पर बता दिया करिए या फिर यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में मुझे बता दिया करिए कि सर यहाँ पर कुछ मिस्टेक हो रही है तो आप इसे रेक्टिफाई कर दीजिए। मैं नेक्स्ट डे या फिर अगर मेरे पास टाइम है उसको रेक्टिफाई करने का तो मैं उसी दिन उस क्वेश्चन को रेक्टिफाई करके आपको प्रेजेंट कर दूंगा, ठीक है। तो I hope समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने फ्रेंड्स को इस चैनल के बारे में ज़रूर बताइएगा। मैं ऐसी वीडियोस डेली लाता रहता हूँ और अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, आप उसको वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much.